नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का GS vision academy पर। तो CG SET EXAM 2024 प्रिपरेशन के लिए हम सभी जो है तैयार हैं और सभी जानते हैं, आप सभी को शुभकामनाएं। तो आज हम देखेंगे 2019 का क्वेश्चन पेपर और ये sociology का क्वेश्चन पेपर है। ये sociology का क्वेश्चन पेपर है, ध्यान रखेंगे। और आप कमेंट कर रहे थे कि सर पार्ट थ्री करा दीजिए, तो चलिए 2019 का पार्ट वन टू में हमने 75 नंबर क्वेश्चन तक कर लिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बना दिया हूँ मैं, छत्तीसगढ़ से सीजी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा 2024-25, उसमें ऑल सब्जेक्ट का सॉल्व पेपर आपको मिल जाएगा। तो ये 2019 का क्वेश्चन पेपर है और ये क्वेश्चन पेपर समाजशास्त्र का है। तो ये पार्ट थ्री होगा। पार्ट वन और टू में हमने 75 क्वेश्चन कर चुके हैं, ये पार्ट थ्री होगा। तो चलिए हम शुरू करेंगे। और एक चीज़ और बता दूं जो महत्वपूर्ण बातें हैं, आप कंफ्यूज मत होइए। जो भी हम आंसर ले रहे हैं, व्यापम द्वारा जो फाइनल मॉडल आंसर जारी किया गया था उसी मॉडल आंसर के अनुसार हम जो है आंसर ले रहे हैं। बहुत सारे कमेंट करते हैं कि इसका आंसर ये आएगा, तो देखिए जो व्यापम ने लिया है उसी से हम कर रहे हैं। बाकी हम सभी जानते हैं, पढ़ते हैं हम लोग अलग अलग बुक से हैं और मॉडल आंसर जो है अलग लिया जाता है, क्योंकि फाइनल मॉडल आंसर दावा आपत्ति के बाद जारी की जाती है, इसलिए ये फाइनल आंसर है। इसमें निश्चिंत रहिए, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं, बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट सही आंसर बताया जाएगा। चलिए छिहत्तर नंबर का क्वेश्चन, इसके बाद ज्योग्राफी और लाइफ साइंस और भी जो सब्जेक्ट हैं आप चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, उसका भी लगातार वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। अब जो हम करेंगे ये भी ध्यान रखिएगा, तो हंड्रेड क्वेश्चन जो है उसे पचास पचास करके दो पार्ट में हम कंप्लीट कर लेंगे। तो चलिए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है आपका, निम्न में आदर्श प्रकार के नौकरशाही की विशेषताएं हैं। तो देखिए नौकरशाही, आदर्श प्रकार के नौकरशाही की विशेषताएं क्या है, तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन कूट में आंसर लेना है। प्राधिकार का सोपान, तो यहीं से आप देखिए, यहीं से आंसर टिक करते चलिए, तो प्राधिकार का सोपान पाया जाता है, बिल्कुल सही है। लिखित नियम संहिता भी होती है और वैतनिक अधिकारी अंशकालिक भी होता है, ये तीनों पाए जाते हैं। चौथा भी देखते हैं पढ़ के, वैयक्तिक जीवन एवं आधिकारिक जीवन में कोई अलगाव नहीं, ये नहीं होगा, तो केवल ए बी और सी सही आंसर होगा। तो छिहत्तर का ए जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए सतहत्तरवें नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, ई गवर्नेंस के क्या लाभ हैं। तो ई गवर्नेंस का सक्षम एवं लागत बचत, ये भी लाभ है। बढ़ती हुई पारदर्शिता, ये भी आएगा, और घटता हुआ भ्रष्टाचार, ये भी आएगा। तो करेक्ट आंसर उपरोक्त सभी, डी जो है करेक्ट आंसर होगा। अठहत्तर नंबर का देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग में योगदान नहीं करती, कह रहा है योगदान नहीं करती। तो चलिए मीथेन तो करती है, मतलब ये जो है ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है। कार्बन डाइऑक्साइड भी देखें तो ये भी है और सल्फर भी है, लेकिन एसीटिलीन नहीं है। तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सी गैस योगदान नहीं करती, तो एसीटिलीन जो है इसके लिए उत्तरदायी गैस नहीं है। चलिए अगला है सेवेंटी नाइन नंबर का, वर्चुअल कम्युनिटी को खाली स्थान भी कहा जाता है। 79 ऑनलाइन कम्युनिटी नहीं, वेब कम्युनिटी नहीं, ऑनलाइन कम्युनिटी और वेब कम्युनिटी ये कहा जाता है। तो 79 का सी करेक्ट आंसर होगा। 80 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। पर्यावरणीय समस्याओं को सर्वप्रथम वैश्विक स्तर पर किस वर्ष औपचारिक मान्यता प्राप्त हुई? तो देखिए ये 1942 नहीं, बावन, बासठ नहीं, 1972 में प्राप्त हुई थी। तो यहाँ ध्यान रखिएगा, 80 नंबर का डी करेक्ट आंसर होगा। 81 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। किस सिद्धांत के अनुसार मानव के संपूर्ण विकास के लिए संपत्ति आवश्यक है? 81 तो देखिए व्यावसायिक सिद्धांत नहीं, श्रम सिद्धांत के लिए, तो बी जो है करेक्ट आंसर होगा। 82 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। Staying alive women women ecology and survival in India के द्वारा लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई ये? तो देखिए इससे भी संबंधित आपको क्वेश्चन देखना है, इसीलिए हम सॉल्व करते हैं क्वेश्चन पेपर की बुक और उसके लेखक से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। एक जो है जीके से संबंधित क्वेश्चन पूछ दिया गया है ग्लोबल वार्मिंग का, तो हर तरह से आप पढ़ें। तो चलिए देखते हैं बयासी नंबर का क्वेश्चन। बयासी नंबर का सही आंसर होगा आ, एल्विन टॉफलर नहीं, मेधा पाटेकर भी नहीं, वंदना शिवा द्वारा ये लिखी गई है। तो चलिए बयासी का सी करेक्ट आंसर होगा। तिरासी नंबर का क्वेश्चन जो था ये संस्कृति एक जैविक वंशागति है और इसे कूट में आंसर लेना था, ये व्यापम द्वारा विलोपित कर दिया गया क्वेश्चन है। व्यापम द्वारा इसे क्या किया गया है? विलोपित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौरासी नंबर का क्वेश्चन। अंतः देखिए अंतः जनजातीय आर्थिक संबंध आधारित होते हैं, चौरासी का। तो ये सीपी मुद्रा पर नहीं, जन जजमानी व्यवस्था पर नहीं, वस्तु विनिमय और अदला बदली, बिल्कुल वस्तु विनिमय और अदला बदली जनजाति आर्थिक संबंध जो होते थे पहले के, वो वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी और अदला बदली पर। तो चौरासी का सी जो है करेक्ट आंसर होगा। और ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इस तरह से क्वेश्चन सबसे बनने चाहिए, लॉजिक क्वेश्चन कहा जाए, एक तरह से लाइटली क्वेश्चन है। पचासी निम्नांकित में से कौन यह विश्वास करता था कि राज्य एक आवश्यक बुराई है? देखिए राज्य एक आवश्यक बुराई है, इसके बारे में कौन बात करते हैं? तो व्यक्तिवादी बात करते हैं। 85 का ए जो है करेक्ट आंसर होगा। 86 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। कथन है ए, कथन ए है पंचायती राज सन पंद्रह सौ सॉरी उन्नीस सौ उनसठ में अस्तित्व में आया जब बलवंत राय मेहता अध्ययन दल ने अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। तो देखिए ए तो सही है। अब चलिए देखते हैं आर तर्क क्या दे गया है। पंचायती राज की अवधारणा का विकास सामुदायिक विकास कार्यक्रमों को गति प्रदान करने और इच्छित जनसहयोग प्राप्त करने के उद्देश्य से हुआ। तो देखिए दोनों सही है और ये तर्क जो है कथन की व्याख्या करता है। तो देखिए ए गलत हो जाएगा ऑप्शन में, ए और आर दोनों सही है बी में, और आर ए की सही व्याख्या करता है। तो छियासी का बी जो है करेक्ट आंसर होगा। सतासी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में से कौन एक वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता नहीं है? तो देखिए वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता कौन सा नहीं है? निश्चयात्मक ये वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता है, क्रमबद्ध अध्ययन ये भी है, सत सत्यापनशीलता ये भी सही है, लेकिन व्यक्तिनिष्ठता नहीं होता। एकदम अच्छे से ध्यान रखिएगा, बहुत सारे सब्जेक्ट में ये पूछा गया है, तो ये क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना बन सकता है। तो ये क्वेश्चन आप अच्छे से करिए, क्योंकि वैज्ञानिक पद्धति की विशेषता, विशेषता, सॉरी, विशेषता में व्यक्तिनिष्ठता नहीं होगा। तो डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अट्ठासी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, निम्नांकित में किसने समूह को अंतः समूह और बाह्य समूह विभक्त किया? इस क्वेश्चन को व्यापम द्वारा विलोपित किया गया है। चलिए अगला देखते हैं, 89 नंबर का क्वेश्चन, जी एस धुर्वे ने समाजशास्त्री शोध में निम्न में से किन किन संदेशों एवं विधियों का उपयोग किया है? तो कूट के अनुसार आंसर लेना है। तो चलिए देखते हैं, सांस्कृतिक संदर्भ ये नहीं है, इंडोलॉजिकल संदर्भ ये बिल्कुल सही है। फिर उसके बाद आगमनात्मक अनुभाविक विधि ये भी था समाजशास्त्री शोध में जी एस धुर्वे का, घुरिये का, और ऐतिहासिक तुलनात्मक विधि ये भी था। तो बी सी डी और निगमनात्मक ये नहीं था, तो बी में करेक्ट आंसर है आपका 89 का बी करेक्ट आंसर होगा। 90 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, जल प्रदूषण के प्रमुख स्रोत क्या है? देखिए जल प्रदूषण के प्रमुख स्रोत क्या है? औद्योगिक अपशिष्ट नहीं, सीवेज अपशिष्ट। देखिए दो चीज़ दिएगा, अच्छे से ध्यान देंगे। जल प्रदूषण के प्रमुख स्रोत, तो चलिए उपरोक्त सभी है इसमें, इसलिए हम अच्छे से ऑप्शन पढ़ेंगे। औद्योगिक अपशिष्ट आता है बिल्कुल, सीवेज अपशिष्ट भी होता है और कृषि प्रदूषक भी होता है, तो उपरोक्त सभी आएगा, क्योंकि उपरोक्त सभी दिया है तो ऑप्शन आपको अच्छे से लेना है। तो यहाँ 90 का डी जो है करेक्ट आंसर होगा। 91 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, the elementary forms of new religious life नामक पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए लेखक से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा रहा है, इमाइल दुर्खिम नहीं है, रॉय वेलिस। कौन है? रॉय वेलिस। तो 91 का बी जो है करेक्ट आंसर होगा। 92 का देखते हैं, सबला योजना महिलाओं के किस आयु वर्ग को शामिल करती है? देखिए ये उस समय 2019 के समय जो आपके करंट अफेयर, करंट से संबंधित योजनाएं चल रहा था उससे भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो करंट अफेयर आप जरूर करके जाएं। इसमें 11 से 18 वर्ष की आयु वर्ग की महिलाओं को शामिल किया गया सबला योजना में। तो 92 का जो है ए करेक्ट आंसर होगा। 93 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, वर्चुअल कम्युनिटी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सर्वप्रथम किसने इस्तेमाल किया था? 93 का, तो उलरिच बेक नहीं, गिडेन नहीं, जीन यंग। तो ये जो है क्या है, सी जो है करेक्ट आंसर होगा 93 का। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं 94 नंबर का, निम्न में से कौन से धर्म के संरचनात्मक पहलू हैं? धर्म के संरचनात्मक पहलू कौन सा है ये? चलिए 94 नंबर का देखते हैं। तो धर्मशास्त्र तो आएगा ही, उपावन अपावन नहीं होगा, रहस्यवाद आएगा और काल्पनिक कथा नहीं होगा। तो ए और सी करेक्ट आंसर होगा। ये ऑप्शन में ए में नहीं है, बी में, सी में भी नहीं है, डी में इसका आंसर है, तो 94 का डी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए 95 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। राज्य योजना आयोग समिति का अध्यक्ष कौन होता है? राज्य योजना आयोग से पूछा जा रहा है, ध्यान रखिएगा, राज्यपाल नहीं होते, मुख्यमंत्री होते हैं। और केंद्रीय योजना आयोग जो होता है उसका समिति का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। राज्य में कौन होते हैं? मुख्यमंत्री होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। 95 का क्या हो जाएगा? बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, तीन विशेष पदों मालिक, कृषक, जमींदारों के लिए किसान, कार्यशील किसानों के लिए एवं मजदूर, खेतीहर श्रमिकों के लिए के उपयोग से निम्न में से किस समाजवादी ने भारत में कृषक संबंधों का विश्लेषण किया है? तो डेनियल थोर्नर ने किया है। देखिए 96 का ए जो है करेक्ट आंसर हो गया। 97 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, वैज्ञानिक विधि में प्रक्रिया का सही अनुक्रम ज्ञात कीजिए। वैज्ञानिक विधि में तो परिकल्पना, अवलोकन, अभिलेखन, वर्गीकरण, पूर्वानुमान एवं सत्यापन, बिल्कुल सही जमा जुमा है ये। तो 97 का ए करेक्ट आंसर होगा। 98 का देखते हैं, व्यक्ति अध्ययन में, व्यक्ति अध्ययन में 98 का व्यक्ति की बहुत सावधानी से अध्ययन किया जाता है, नहीं। व्यक्ति की संपूर्ण अध्ययन की जाती है, नहीं। व्यक्ति की सावधानी पूर्वक अध्ययन की जाती है, नहीं। व्यक्ति की बहुत सावधानी पूर्वक एवं संपूर्ण अध्ययन किया जाता है, बिल्कुल सही। 98 का डी जो है करेक्ट आंसर होगा। 99 नंबर का देखते हैं, निम्नलिखित में कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है? तो देखिए चिपको आंदोलन से संबंधित कौन सा है? पर्यावरण है। तो ये जो है 99 का ए करेक्ट आंसर होगा। 100 नंबर का क्वेश्चन है और ये कूट में है और अंतिम क्वेश्चन है। इसके बाद बता दूं मैं, लाइफ साइंस, ज्योग्राफी और भी अन्य सब्जेक्ट हैं, जितने भी सब्जेक्ट बन जा रहे हैं, कोशिश की जा रही है कि इस 3-4 दिन में जितना हो जाए आपको लगातार वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा। शाम का वीडियो जो है आपके वैकेंसी से संबंधित होगा, उसके लिए आप तैयार रहें, जरूर देखें, क्योंकि बहुत सारे स्वास्थ्य विभाग में वैकेंसी आने वाला है, उसका वीडियो मैं जल्द ही शाम तक प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए देखते हैं, इमाइल दुर्खिम के अनुसार निम्न में कौन से कथन सही है? इमाइल दुर्खिम के अनुसार। तो चलिए देखते हैं, परार्थोन्मुख आत्महत्या एकीकरण की उच्च कोटि से संबंध है, बिल्कुल सही है। और उसके बाद अहमय आत्महत्या नियंत्रण की एक उच्च कोटि संबंध है, नहीं होगा। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं यहाँ पे द्वैतवादी आत्महत्या एकीकरण, सॉरी दैववादी आत्महत्या एकीकरण की निम्न कोटि से संबंध है, ये भी नहीं आएगा। हताशापूर्ण आत्महत्या नियंत्रण की एक निम्न कोटि से संबंध है, बिल्कुल सही, ए और डी आएगा। तो 100 नंबर का जो क्वेश्चन उसका ए और डी, ए में नहीं है, बी में नहीं है, सी ऑप्शन में आपका आंसर है। तो 100 का सी जो है करेक्ट आंसर होगा। तो आज की वीडियो में फिलहाल कंप्लीट होता है आपका sociology. अगर आपको 2018 का करना है, 17 का करना है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, उसे भी कंप्लीट कराया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए सॉल्व पेपर के साथ, नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू आप सभी को।